हेलो स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सेवन। अब क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया है कि कॉट थीटा इक्वल टू हमारे पास है सेवन अपॉन में एट, और इसका जो फर्स्ट पार्ट है इसमें इसको हमें इवेलुएट करना है, जिसमें कहा गया कि one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta. ये फर्स्ट पार्ट है। तो यहाँ से हमें साइन थीटा फाइंड करना है और फिर ये जो एक्सप्रेशन हमें दी गई है इसमें हमें पुट करना है साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू। अब इसके लिए हमें एक ट्राइंगल की ज़रूरत होगी, ठीक है। एक ट्राइंगल जो है हम वो बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैं बना लेता हूँ ट्राइंगल। तो ये हमारा ट्राइंगल हो गया और ये है 90 डिग्री का एंगल, और ट्राइंगल को नाम दे देते हैं ये बी पॉइंट, सी और ये ए। तो इस तरह से ट्राइंगल हो गया ए बी सी। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ये जो एंगल है सी, इसको कह देते हैं हम थीटा। ये जो सी पॉइंट है ना, इस पे थीटा एंगल हमने मान लिया है। अब स्टूडेंट्स कॉट थीटा क्या होता है? कॉट थीटा स्टूडेंट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ठीक है। ऐसा हमने सीखा था जब मैंने आपको बताया कि हम कैसे लिख लेंगे, पढ़ लो बेटा पढ़ लो, और नीचे अपॉन में क्या लिखना है कि आप क्या बोलते हो, हाँ हाँ बाद में, ठीक है। तो यहाँ पर आता है कॉट थीटा, ठीक है। तो कॉट थीटा इक्वल टू हो जाता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो यहाँ से थीटा के जो सामने वाली लाइन है वो परपेंडिकुलर होगी, ठीक है, ये हमें पता है ये परपेंडिकुलर है। अब यहाँ से जो हमें ये गिवन था कि cot theta equal to seven upon eight होता है, ठीक है, यहाँ पर इस सवाल के लिए, ठीक है। तो यहाँ से जो हमें बेस मिल रहा है, ठीक है, वो सेवन मिल रहा है और परपेंडिकुलर मिल रहा है हमें एट। तो परपेंडिकुलर तो हमें मिल ही रहा है, ठीक है। तो परपेंडिकुलर हमें कितना मिल रहा है, ये मिल रहा है हमें एट, और जो बेस है, ठीक है, यहाँ पर वो हमें मिल रहा है सेवन। अब हाइपो हमें निकालना है यहाँ से, तो हाइपो निकालने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं पाइथागोरस थ्योरम। तो according to Pythagoras theorem, according to Pythagoras theorem, according to PGT भी बोल सकते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम कहती है कि हाइपो का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो यहाँ पर हमें फाइंड करना है हाइपो, तो हाइपो का स्क्वायर इक्वल टू बेस हो गया हमारे पास सेवन का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर है हमारे पास एट का स्क्वायर। और सेवन का स्क्वायर होता है स्टूडेंट्स फोर्टी नाइन और एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर।
लेफ्ट हैंड साइड में हाइपो का स्क्वायर। अब इन दोनों को हम सम करेंगे तो ये हमें मिलेगा वन वन थ्री, ये आ गया हमारे पास हाइपो का स्क्वायर। अब हाइपो इक्वल टू क्या हो जाएगा, स्क्वायर को ले आते हैं राइट हैंड साइड, तो ये बन जाएगा रूट, तो हाइपो हमें मिल रही है रूट वन वन थ्री, ठीक है, हाइपो हमें मिल रही है रूट वन वन थ्री, तो ये मिल गई हमें हाइपो रूट वन वन थ्री। अब यहाँ से जो कि हमें ज़रूरत है एक तो साइन थीटा की, तो साइन थीटा यहाँ से क्या मिल जाएगा, साइन थीटा इक्वल टू होता है हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, ठीक है, यहाँ से ये होता है sine theta perpendicular upon hypo, ये है साइन, ठीक है। तो यहाँ से हम अपने ट्रायंगल में देख लेंगे कि परपेंडिकुलर कितना है एट और हाइपो कितना है रूट वन वन थ्री, ठीक है। और एक चीज़ हमें चाहिए यहाँ से कॉस थीटा, ठीक है, तो कॉस थीटा भी हम लोग लिख लेते हैं, कॉस थीटा इक्वल टू, अब कॉस थीटा इक्वल टू होता है बेस अपॉन हाइपो, ये होता है कॉस, तो यहाँ पे लिख लेंगे बेस अपॉन हाइपो। तो बेस क्या मिल रही है इस ट्रायंगल में हमें सेवन, और हाइपो हमें क्या मिल रहा है रूट वन वन थ्री, ठीक है, ये। तो अब इसका जो फर्स्ट पार्ट है इस सवाल का, ठीक है, इस सवाल का जो फर्स्ट पार्ट है वो यहाँ पर हम लिख लेते हैं। फर्स्ट पार्ट है स्टूडेंट हमारे पास वन, सॉरी यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट है वो है हमारे पास one plus sine theta into one minus sine theta, फिर अपॉन में नीचे दिया है one plus cos theta into one minus sine theta, ठीक है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर एक आइडेंटिटी हम जानते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर यूज़ करेंगे और ऐसे करते हैं पहले वैल्यू रख देते हैं और फिर आइडेंटिटी यूज़ करते हैं। तो साइन थीटा की जगह पर हम रखेंगे ये वैल्यू और कॉस थीटा की जगह पर हम रखेंगे ये वैल्यू, ठीक है। थोड़ा सा हम इसको और ऊपर ले जाते हैं, थोड़ा सा और जगह बन जाएगी इससे। बाकी सारी कहानी आप समझ ही रहे हो, कहीं पे अगर दिक्कत आएगी तो आप जो है ऊपर बैक कर लीजिएगा, ठीक है, तो आपको जो है ऊपर का शो हो जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे वन प्लस, अब साइन थीटा की जो वैल्यू हमने बनाई थी वो कितनी आई थी, eight upon eight upon root one one three, ठीक है, ये साइन थीटा की जगह पर हमने यहाँ पर लिख दिया, into one minus eight upon root one one three, यहाँ पर भी हमने साइन थीटा की वैल्यू पुट कर दी। अब नीचे हम लोग लिखेंगे कॉस थीटा की वैल्यू, नीचे क्या है वन प्लस कॉस थीटा की वैल्यू यहाँ पर हमें क्या मिली थी सेवन अपॉन में रूट वन वन थ्री, और यहाँ पर इंटू वन माइनस था, ठीक है, सेवन अपॉन में वन वन रूट थ्री, नीचे कॉस थीटा था, ठीक है, ये आ गया हमारे पास। अब स्टूडेंट यहाँ पर एक आइडेंटिटी होती है जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि a plus B into A minus B, इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो ये हो जाता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो हमारा जो सवाल है ये, इसमें भी बिल्कुल समथिंग ऐसा ही चल रहा है कुछ। इसमें भी आपको यहाँ पर देखिए वन वन ए की जगह पर वन मान लीजिए और बी की जगह पर ये eight upon root one one three मान लीजिए, तो A plus B A minus B, ठीक है, ऐसा कुछ ऊपर है। और यहाँ पर बी की जगह पर seven upon root one one three है, तो यहाँ पर भी ऐसा कुछ बन रहा है A plus B A minus B, ये जो आइडेंटिटी है हमारी, ठीक है, इसका हम लोग यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वन का square minus eight upon root one one three का स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट नीचे भी हम लिख सकते हैं वन का square minus seven upon root one one three का होल स्क्वायर, ये ठीक है। अब इसके आगे हम लिखेंगे वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, माइनस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर अपॉन में रूट वन वन थ्री का स्क्वायर करेंगे हम लोग, तो यहाँ पर क्या होगा कि स्क्वायर से रूट ख़त्म हो जाता है, तो यहाँ बचेगा वन वन थ्री। फिर इसके अपॉन में यहाँ नीचे वन का स्क्वायर वन ही रहेगा, माइनस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और रूट वन वन थ्री का स्क्वायर करेंगे तो रूट ख़त्म हो जाएगा, वन वन थ्री बचेगा। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, अब ये जो ऊपर हमें पार्ट दिया है यहाँ पर अगर हम एलसीएम लें तो वन वन थ्री आ जाएगा। अब वन वन थ्री वन ज़ा वन वन थ्री, माइनस इस वन के नीचे हम वन लगा सकते हैं और वन का इधर मल्टीप्लाई करा तो हमने ये आ जाएगा सिक्सटी फोर। सिमिलरली नीचे हम यहाँ पर वन लगा लेते हैं, ठीक है, यहाँ एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा वन वन थ्री। अब वन वन थ्री का इस वन से मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा वन वन थ्री माइनस इस वन का फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर्टी नाइन। और स्टूडेंट्स यहाँ पर इस वन वन थ्री से ये वन वन थ्री कैंसिल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब न्यूमरेटर में हमारे पास जो बचा वो बचा हमारे पास one one three, one one three minus sixty four और डिनोमिनेटर में बचा हमारे पास one one three minus forty nine. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर वन वन थ्री से सिक्सटी फोर को हम माइनस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी नाइन और वन वन थ्री से फोर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटी फोर और ये हमारा फाइनल आंसर आ चुका है, ठीक है। अब स्टूडेंट्स इसका जो सेकंड पार्ट था, जो सेकंड पार्ट था वो ये था कि सेकंड पार्ट वहाँ पर था कॉट स्क्वायर थीटा। तो बच्चों कॉट थीटा की जो वैल्यू यहाँ पर गिवन थी, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, वो थी seven upon eight. Cot theta की वैल्यू कितनी गिवन थी, सेवन अपॉन एट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सेवन अपॉन एट, क्योंकि अब कॉट पे स्क्वायर आ गया तो इसकी वैल्यू पे भी स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ पर सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। तो ये सेकंड पार्ट का आंसर है, दोनों ही पार्ट के आंसर सेम है। तो ये सवाल हमें ये बताना चाह रहा था कि वन प्लस साइन थीटा अब into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta, ये इक्वल है कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है। इस सवाल से हम ये समझ सकते हैं भाई दोनों का आंसर सेम आया ना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा यहाँ पे complete. Question number eight, question number eight में यहाँ पर हमें दिया गया है कि three cot A equal to four.
और हमसे पूछा गया है कि one minus tan square A upon one plus tan square A equal to cos square A minus sine square A और नॉट. मतलब ये दोनों पार्ट इक्वल हैं या नहीं है। तो वही तो मैंने इससे पिछले वाले सवाल में यही बताया था कि वहाँ पर ये तो नहीं पूछा कि भाई वो दोनों बराबर हैं या नहीं है, लेकिन उनकी वैल्यूज़ बराबर आ रही थी। तो मैंने आपको लास्ट में बताया भी था भाई दोनों वैल्यूज़ बराबर हैं, तो वो दोनों part left hand side right hand side दोनों इक्वल होंगे। लेकिन यहाँ पे पूछ लिया, यहाँ पर दो अलग अलग पार्ट ना देके ये पूछा है कि ये दोनों चीज़ें बराबर हैं या नहीं है। तो हम लोग सबसे पहले तो ये जो गिवन है इससे हम अपनी कहानी शुरू करेंगे और हमें एक राइट एंगल ट्राइंगल चाहिए होगा पिछली बार की तरह। तो यहाँ पर हम एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेते हैं। तो कुछ इस तरह से हम अपना राइट एंगल ट्राइंगल बना लेते हैं। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा 90 डिग्री का एंगल और यहाँ पर नाम रख देते हैं बी ए और ये हमारा हो जाएगा सी। इस तरह से ए बी सी और जो है एंगल यहाँ पर ए लेकर चलना है तो ये हमारा ए एंगल हो गया। अब आपको पता है कि एंगल के सामने वाली लाइन क्या होती है, परपेंडिकुलर। तो ये हमारी परपेंडिकुलर, ये हमारी बेस और ये हमारी हाइपो। ठीक है, अब ये जो गिवन है तो मैंने आपको बताया कि जब भी किसी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के लेफ्ट हैंड की साइड कुछ नंबर होता है तो वो मल्टीप्लाई कर रहा होता है उस पूरी वैल्यूज के साथ। तो थ्री को ले जाते हैं हम लोग राइट हैंड साइड, तो ये हमें मिलेगा cot A equal to four upon three. तो यहाँ से अब कॉट ए जो होता है वो होता क्या है, तो उसके लिए बहुत अच्छी ट्रिक है हमारे पास, पढ़ लो बेटा पढ़ लो, लेकिन नहीं आप क्या बोलोगे, हाँ हाँ बाद में। तो यहाँ से आता है कॉट, तो कॉट इक्वल टू होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो यहाँ से हमें मिलेगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो यहाँ से हम देखें तो बेस आ रहा है, बेस के जगह पर आ रहा है फोर, तो बेस हो गया हमारा यहाँ पर फोर। ठीक है, और परपेंडिकुलर की जगह पर आ रहा है थ्री, तो परपेंडिकुलर हो गया हमारा थ्री। ठीक है, अब स्टूडेंट्स हमें जो है हाइपो की तलाश है, ये कहाँ मिलेगा ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन पाइथागोरस थ्योरम जानती है ऐसा। ठीक है, तो बुलाते हैं पाइथागोरस थ्योरम को। हाइपो का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो ये हमें जो है हाइपो ढूंढ के देगी। तो बेस यहाँ पर कितना है फोर, फोर का स्क्वायर, और परपेंडिकुलर कितना है थ्री, थ्री का स्क्वायर।
और ये हाइपो का स्क्वायर इस साइड में रहेगा। फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और थ्री का square nine equal to hypo का स्क्वायर। सिक्सटीन एंड नाइन हो जाएगा हमारे पास twenty five equal to hypo का स्क्वायर। हाइपो को इधर ही रहने देते हैं, स्क्वायर को ले आते हैं राइट हैंड साइड, बन जाएगा रूट और ये हो जाएगा रूट ट्वेंटी फाइव। स्टूडेंट्स इस तरह से हाइपो मिल चुकी है। जैसा कि मैंने कहा था कि एक ही चीज़ है जो हाइपो ढूंढ सकती है और वो है पाइथागोरस थ्योरम। तो ये आ गया हमारे पास हाइपो फाइव, तो हाइपो भी मिल गई। अब देखिए हमारा जो ये इक्वेशन जो हमें गिवन है, ठीक है, तो उसमें हमें टेन चाहिए, कॉस चाहिए, साइन चाहिए, इन सब की वैल्यूज पहले निकाल लेते हैं और फिर हम इसमें पुट करके देख लेंगे लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल आ रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो इक्वेशन है वो ये है भाई कि one minus tan square A upon में, इसको इक्वेशन को बाद में लिखते हैं, पहले इनकी वैल्यूज निकाल लेते हैं टेन वगैरह की, ठीक है। तो टेन ए इक्वल टू, अब टेन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये है टेन, टेन क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब परपेंडिकुलर यहाँ से क्या मिल रहा है, थ्री, और बेस क्या मिल रहा है यहाँ से, फोर। अच्छा दूसरा हमें चाहिए कॉज, तो कॉज ए क्या हो जाएगा, तो कॉज क्या होता है, बेस अपॉन हाइपो, ये कॉज है, तो यहाँ से बेस अपॉन हाइपो, तो बेस कितना हो रहा है यहाँ पे फोर, और हाइपो हमारे पास कितनी आ गई फाइव, और हमें चाहिए साइन भी चाहिए, तो साइन ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, साइन क्या है यहाँ पर होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, यह है साइन, तो साइन होता है हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, हाइपो, तो यहाँ से परपेंडिकुलर कितना है थ्री और हाइपो कितना मिला हमें फाइव, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज हमने यहाँ पे लिख ली। अब जो हमारा इक्वेशन यहाँ पर है वो है one minus tan square A upon में one plus tan square A equal to cos square A minus sine square A. बस यहाँ पर वैल्यूज रखेंगे और देखेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल है या नहीं है। और थोड़ा सा ऊपर ले चलते हैं, हमें वैल्यूज रखनी है बस खाली, बाकी हमारा काम हो चुका है। तो यहाँ पर वन माइनस, अब टेन की वैल्यू क्या आई, थ्री अपॉन फोर। अब यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है तो थ्री अपॉन फोर पे भी स्क्वायर लगा देंगे, अपॉन में वन प्लस, नीचे भी टेन स्क्वायर है तो यहाँ पर थ्री अपॉन फोर ले लेंगे, टेन की वैल्यू जो है इस पे स्क्वायर लगा है तो यहाँ पर भी स्क्वायर इक्वल टू, इस साइड में कॉस की वैल्यू थी फोर अपॉन फाइव और यहाँ पर स्क्वायर लगाए तो यहाँ भी स्क्वायर लगाएँगे, कॉस पे स्क्वायर है माइनस साइन की वैल्यू है थ्री अपॉन फाइव और साइन पे स्क्वायर है तो इसकी वैल्यू पे भी स्क्वायर आएगा। इतना क्लियर। आगे बढ़ते हैं और देख लेंगे हम कि ये बराबर है या नहीं। तो वन माइनस, अब थ्री अपॉन थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन और फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन में वन प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन इक्वल टू, यहाँ पर देखिए फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव माइनस, यहाँ पर देखिए थ्री का स्क्वायर नाइन और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे वन मान लेते हैं, यहाँ पर वन मान लेते हैं, तो यहाँ हम ले लेंगे एलसीएम ऊपर वाले पार्ट में, तो यहाँ पर आ जाएगा एलसीएम सिक्सटीन। अब सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन माइनस और वन नाइन ज़ा कितना हो जाएगा नाइन। अच्छा नीचे वाले पार्ट में भी एलसीएम ले लेंगे हम लोग सिक्सटीन। अब यहाँ पर देखिए नीचे वाले पार्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन और वन नाइन ज़ा नाइन, यहाँ पर नीचे वाले पार्ट में प्लस है, ठीक है, तो यहाँ पर प्लस करेंगे इक्वल टू, यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर सेम है तो सिक्सटीन में से नाइन माइनस करा हमने तो यहाँ पर बचेगा हमारे पास सेवन, सिक्सटीन में से नाइन जाएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। आगे हम इसको थोड़ा सा ऊपर और करते हैं जिससे कि बात समझ में आए। यहाँ पर ये इक्वल चल रहा है, ठीक है, इस इधर मत लिखिए, ठीक है, ये तो गलत बना दिया। तो अब देखिए सिक्सटीन से यहाँ पर ये सिक्सटीन कैंसिल और सिक्सटीन माइनस नाइन ऊपर कितना आएगा सेवन, और सिक्सटीन प्लस नाइन नीचे कितना आएगा ट्वेंटी फाइव। और देखिए हमारा राइट हैंड साइड में भी यही आंसर आ रहा है, ठीक है, तो राइट हैंड साइड इक्वल है लेफ्ट हैंड साइड की, तो हम यहाँ पर लिख देंगे यस, तो ये दोनों चीज़ें बराबर हैं।